Hello everyone, I am Aarti, welcome again my YouTube channel Aarti English classes. आज हम बात करने वाले हैं बात करने की। मीन्स आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कि बात करने को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं। बात करने के लिए कोई एक वर्ड नहीं है, जैसे कि कोई भी एक्शन वर्ड होता है उसके लिए एक वर्ब यूज़ होती है, लेकिन बात करना एक ऐसी वर्ब है जिसके लिए कोई एक पर्टिकुलर वर्ब है ही नहीं। अलग अलग Sentences में हम बात करने के लिए अलग अलग वर्ब्स का यूज़ करते हैं, कहीं पे तो हम यूज़ भी नहीं करते। जब भी हमारे माइंड में बात करने की बात आती है तो हमारे माइंड में एक वर्ब आती है टॉक, है ना। जैसे कि मैं तुमसे बात नहीं करूँगी, I will not talk to you, मुझे तुमसे बात करनी है, I want to talk to you, है ना। तो बात करने के लिए क्या वर्ब आती है माइंड में? टॉक। लेकिन क्या आप हर जगह पे टॉक का यूज़ कर सकते हो? अब यही है कि बस बात खत्म, तो आप क्या कहोगे? द टॉक हैज़ एंड? नहीं, ऐसा नहीं बोला जाता है कभी भी। तो बात करना एक ऐसी वर्ब है जहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि हर जगह पे टोक लगाया जाए। आज मैं आपको 20 अबव Sentences कराने वाली हूँ जिनमें हम देखेंगे कि बात करना अगर यूज़ हुआ है तो उसको हम सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे। टोक तो यूज़ नहीं होने वाला है सारे Sentences में, बस आपको यही देखना है कि कैसे हम Sentences को बनाएंगे। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा सो दैट आपके माइंड में भी बात करने को लेकर अगर कोई कन्फ्यूज़न है वो सारा का सारा दूर हो सके। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, लेट्स बिगिन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। और जैसा कि मैंने आपको बताया है कि आज मैं आपको 20 Sentences कराने वाली हूँ जहाँ पे हम बात करेंगे बात करने की। तो चलिए पहला सेंटेंस देख लेते हैं। सबसे पहला सेंटेंस है बस बात खत्म। मीन्स ये जो आज मैं आपको 20 Sentences कराने वाली हूँ ना, ये ऐसे Sentences है जो हम डे टू डे की लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। मीन्स हमारा कोई भी दिन ऐसा नहीं जाता जहाँ पे हम इन Sentences, जितने भी 20 Sentences होंगे इनसे ज़्यादा ही कराऊंगी, तो जितने भी ये Sentences होंगे आप रियलाइज़ करोगे सारे के सारे ऑलमोस्ट एक दिन में ही यूज़ कर देते हैं, राइट। तो चलिए पहले देख लेते हैं बस बात खत्म। तो इसके लिए हम सेंटेंस यूज़ करते हैं that's it. That's it, I think आपने सुना भी होगा एंड बोलते भी हो आप, दैट्स इट। दैट्स ऑल भी यूज़ कर सकते हैं आप इसकी जगह, दैट्स इट की बजाय जैसे कि कोई बात कर रहे हैं बस बात खत्म, यहाँ पे हमें बात रोकनी है तो आप क्या बोलोगे? दैट्स इट, राइट। नेक्स्ट है, नेक्स्ट सेंटेंस है ऐसी बात नहीं है, इसके लिए हम यूज करते हैं it's not like that. It's not like that, या फिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं इट्स नॉट सो, ठीक है। लाइक दैट को हमें रिमूव करना होगा, मैं इसको ब्रैकेट में लगा देती हूँ, ठीक है। ये तो आप ऐसे बोल लीजिए इट्स नॉट लाइक दैट या फिर इट्स नॉट सो, आप ऐसे भी लिख सकते हैं, चॉइस आपकी है। या तो आप बोल लीजिए इट्स नॉट लाइक दैट या फिर आप बोल लीजिए इट्स नॉट सो, ऐसा नहीं है, राइट। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है मुझसे बात करो, ये तो बहुत ईजी है एंड आई थिंक सभी बोलते हैं इट्स टॉक टू मी, टॉक टू मी। अब देखिए जिस टेंस का सेंटेंस होगा हम उसी में ही बनाएंगे। अगर यही यही बात, यही सेंटेंस हम बहुत सारे तरीके से कह सकते हैं। जैसे मुझसे बात करो, टॉक टू मी, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहता, I don't want to talk to you, तो मुझसे बात क्यों कर रहे हो, why are you talking to him और हर, ठीक है। अब मुझसे बात मत करो, डोंट टॉक टू मी। तो मीन्स जब भी ऐसी बात आ जाए कि मुझसे बात मत करो, ये मत करो, वो मत करो, तब हम टॉक का ही यूज़ करेंगे। तो आई थिंक एनफ examples मैं आपको दे चुकी हूँ इस वाले सेंटेंस से रिलेटेड, राइट। नेक्स्ट देखिए, कोई बात नहीं। अब कोई बात नहीं के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, क्या वहाँ पे टॉक यूज़ करते हैं? नहीं, कभी भी यूज़ नहीं करते। हम दो फ्रेज वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। फर्स्ट, नो प्रॉब्लम, कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम। हम सेंटेंस को आगे कुछ भी बना सकते हैं, अरे कोई बात नहीं मैं अकेला चला जाऊंगा, no problem I will go myself, है ना, I will go alone, मैं अकेला चला जाऊँ, कोई बात नहीं मैं सब कुछ मैनेज कर लूँगा, ठीक है, कोई बात नहीं, no problem I will manage everything, ऐसे आप बोल सकते हो, राइट। तो या तो नो प्रॉब्लम बोल लीजिए या फिर आप कह सकते हो नेवर माइंड, नेवर माइंड का भी यूज़ आप कर सकते हो, जो आपको अच्छा लगे वो आप यूज़ कर लीजिए, या तो आप बोल लीजिए नो प्रॉब्लम या फिर आप कह लीजिए नेवर माइंड, जो भी आपको ठीक लगे अपनी कन्वर्सेशन के हिसाब से, राइट। देखिए नेक्स्ट सेंटेंस है क्या बात, क्या बात है। अब नीचे देखिए क्या बात है, आप सेंटेंस के लास्ट से पहचान जाओगे कि बात किस चीज़ की हो रही है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, सपोज कि कोई सैड बैठा हुआ है और हमने उससे पूछा भाई क्या बात है, क्या बात हुई, क्या बात हुई, है ना, ऐसे हम पूछ सकते हैं। अब ये क्या बात है, अगर कोई कुछ काम कर दे तो वाह क्या बात है, तुमने ऐसा कह दिया, तुमने ऐसा कर दिया, वाह दैट्स ग्रेट, क्या बात है, राइट। तो ऐसे तो ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में आ जाता है। बस हमारे कहने का तरीका है कि हम वहाँ पे क्वेश्चन की तरह पूछ रहे हैं या फिर हम एक्सक्लेमेटरी टोन में बोल रहे हैं, ये हमारे ऊपर डिपेंड करेगा। तो क्या बात है, तो इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, व्हाट्स द टॉक। कभी ऐसा सुना है कि हमने कभी ऐसा बोला व्हाट्स द टॉक? नो, हम वहां पे यूज करते हैं मैटर, व्हाट्स द मैटर। अब देखिए ये वाला देखिए, क्या बात है, तो क्या बात है के लिए क्या यूज करेंगे, दैट्स ग्रेट। किसी ने कुछ किया ऐसे हम उसको प्रेज करेंगे, वाओ क्या बात है, है ना, तो that's great, you did a good job, right. तो हम यूज करेंगे दैट्स ग्रेट, एक्सक्लेमेटरी मार्क लगाएंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है बात बिगड़ गई। अब बात बिगड़ गई के लिए भी हम टॉक यूज नहीं करेंगे एज आई टोल्ड यू, तो इसके लिए हम यूज करेंगे things went wrong. Things went wrong means बात बिगड़ गई। अब देखिए अगर यही सेंटेंस आपको फ्यूचर में बोलना हो कि भाई उसको ऐसा मत बोलना नहीं तो बात बिगड़ जाएगी, तो पहला सेंटेंस है उसको ऐसा मत बोलना, don't say him like this, है ना, उसको ऐसा मत बोलना, तो क्या हो जाएगी, बात बिगड़ जाएगी, थिंग्स विल गो रॉन्ग। तो वहां पे हम वेंट की फर्स्ट फॉर्म क्या होती है, गो होती है, एंड फ्यूचर का सेंटेंस हो जाएगा तो हम लिखेंगे थिंग्स विल गो रॉन्ग, बात बिगड़ जाएगी, ठीक है। बात बिगड़ रही है, थिंग्स आर गोइंग रोंग, ठीक है, बात बिगड़ रही है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस का हो जाएगा थिंग्स आर गोइंग रोंग। तो इस तरीके से आप बात बिगड़ गई, इसको आप किसी भी सेंटेंस में बोल सकते हो, किसी भी टेंस में बोल सकते हो, बस आपको वहां पे थिंग्स लगाना है एंड गो रोंग। तो ये तो मैंने वेंट लगाया, वाई? बिकॉज ये पास्ट का सेंटेंस है, तो थिंग्स गो रोंग, बात बिगड़ गई या बात बिगड़ने के लिए हम यही फ्रेज यूज करते हैं। होप ये तो समझ में आ गए होंगे एंड आई थिंक ये तो आप अपनी डेली कन्वर्सेशन में यूज भी करते होंगे और आई थिंक इनमें से ज़्यादातर आपको पता होगा, लेकिन अभी जो Sentences मैं आपको बताने वाली हूँ आई थिंक उनमें से ज़्यादातर आपको नहीं पता। तो चलिए उन Sentences को भी देख लेते हैं। अब देखिए ये सारे Sentences ऐसे हैं जो कि बहुत अच्छे हैं और इनकी इंग्लिश हमें पता होनी चाहिए। तो पहला सेंटेंस है बात नहीं बनी। बहुत बार ऐसा होता है ना कि हम कोई काम करने के लिए जा रहे हैं और बात नहीं बन पाती, वो काम नहीं हो पाता, तब हम बोलते हैं कि भाई बात नहीं बनी। तो ठीक है, तो यहाँ पे बात नहीं बनी के लिए हम यूज़ करेंगे the matter did not work. ठीक है, तो पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस आप समझ सकते हो कि बात नहीं बनी मीन्स हम पास्ट की ही बात कर रहे हैं, तो बात नहीं बनी, the matter did not work. अब अगर कहे कि बात बन गई तो तब हम बोलेंगे द मैटर वर्कड। तो क्योंकि वो भी पास्ट का ही होगा तो डिड नॉट को रिमूव करेंगे, वर्ब के सेकंड फॉर्म यूज करेंगे द मैटर वर्क। तो द मैटर की जगह पे हम द थिंग भी यूज कर सकते हैं, the thing did not work, भाई बात नहीं बनी। और अगर बात बन गई द थिंग वर्कड। दोनों तरीके से आप यूज कर सकते हैं, द मैटर भी और द थिंग भी। नेक्स्ट देखिए, मेरी बात ध्यान से सुनो। ये तो बहुत ईजी है और हम एवरीडे ही यूज करते हैं कि मेरी बात ध्यान से सुनो, listen to me very carefully. अब देखिए यहाँ पे तो बात के लिए यूज हुआ है द मैटर, या फिर आप यूज कर सकते हो द थिंग, लेकिन इस वाले सेंटेंस में कहीं पे भी बात करने के लिए कुछ भी यूज नहीं हुआ है कि बात के लिए कोई पर्टिकुलर वर्ड नहीं आया, बस सीधी सी बात है listen to me very carefully, मुझे ध्यान से सुनो। तो आप देख सकते हो कि बात के लिए जरूरी नहीं है कि हम कोई वर्ड ही यूज करें। नेक्स्ट देखिए, मुझे एक बात पूछनी है, I want to ask one thing. अब देखिए यहाँ पे हमने बात करने के लिए यूज किया है वन थिंग। मुझे एक बात पूछनी है, I want to ask one thing. उसने मुझे एक बात बताई है ना, तो उसने मुझे एक बात बताई, she told me one thing. तो हम ऐसे बात, ऐसे हम यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, क्या बात कर रहे हो, कोई बात कर रहे हैं या फिर हम पूछ रहे हैं जाके सिंपल से वे में कि क्या बात कर रहे हैं, तो व्हाट आर यू टॉकिंग या व्हाट आर यू सेइंग। तो यहाँ पे हम दो यूज कर सकते हैं, दो वर्ब सेइंग भी यूज कर सकते हैं, what are you saying means क्या बात कर रहे हो, या फिर व्हाट आर यू टॉकिंग क्या बात कर रहे हो, दोनों में से कुछ भी आप यूज कर सकते हो। नेक्स्ट देखिए, मेरी बात मत काटो, don't interrupt me, right, don't interrupt me. अब देखिए इंटरप्ट जो वर्ब है उसमें बात काटना मीन्स बात भी मौजूद है और काटना भी मौजूद है, और ये बात काटने के लिए ही यूज होता है, ये कहीं और पे यूज होता ही नहीं है। तो यहाँ पे बात काटने के लिए हम यूज करेंगे इंटरप्ट। तो देखिए यहाँ पे बात के लिए कुछ और वर्ड यूज हुआ है। नेक्स्ट देखिए, बात को घुमाओ मत, है ना, बात को घुमाओ मत। Don't beat about the bush, बात को घुमाओ मत, don't beat about the bush. अब देखिए बताइए क्या यहाँ पे टोक यूज हुआ है? नहीं हुआ है भाई, बिल्कुल भी यूज नहीं हुआ है। हमारे माइंड में जो एक कॉन्सेप्ट है टोक मीन्स बात करना, बात करना, यहाँ पे कहीं पे भी टोक यूज नहीं हुआ है। तो जब भी हम बात को घुमा फिरा के करेंगे तो हम ये फ्रेज यूज करेंगे don't beat about the bush, घुमा फिरा के बात मत करो, बात को घुमाओ मत। नेक्स्ट देखिए, मेरे सामने बात करो उससे, है ना, कि किसी से बात कर रहा है कोई और हम कह रहे हैं कि मेरे सामने ही बात करो, अभी करो उससे बात और मेरे सामने ही करो, तो यहाँ पे हम टोक का ही यूज़ करेंगे क्योंकि इंपेरेटिव सेंटेंस है, करो, ओ पे खत्म है सेंटेंस, तो टॉक टू हिम, हिम भी हो सकता है, हर भी हो सकता है, क्योंकि भाई किससे बात करने की बात हो रही है पता नहीं, ठीक है। तो talk to him in front of me, मेरे सामने बात करो उससे, या उससे मेरे सामने बात करो, आप ऐसे सेंटेंसेस को बोल सकते हो। तो देखिए अब आपको ये आइडिया तो हो ही गया होगा कि बात के लिए कोई पर्टिकुलर वर्ब नहीं है। यहाँ पे the matter the thing use हुआ है, यहाँ पे तो कुछ यूज ही नहीं हुआ है। यहाँ पे वन थिंग यूज हुआ है, यहाँ पे saying use and talking use हुआ है, यहाँ पे इंटरप्ट यूज हो गया है, यहाँ पे तो कोई वर्ड आया ही नहीं, बस एक पूरा फ्रेज है बात को घुमाने के लिए एंड यहाँ पे बात करने के लिए यूज हुआ है टोक। तो होप आप समझ सकते हो कि बात करना एक कितना बड़ा टॉपिक है हमारी लाइफ का। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस ही देख लेते हैं। नेक्स्ट सेंटेंसेस तो इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। वाई? क्योंकि वो थोड़े लेंदी है और वो हमारी डे टू डे लाइफ का इंसेपरेबल पार्ट है, जो भी Sentences अभी बताने वाली हूँ। और आई थिंक जो मैं आपको बताने वाली हूँ कि उनके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, आई थिंक वो आपको नहीं पता। तो चलिए देर किस बात की, उन Sentences को भी देख लेते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है, बातों ही बातों में मैंने उसे सब कुछ बता दिया, राइट। पहले ही मैंने आपको बोला था कि थोड़े लेंदी से Sentences आएंगे और कैसे बनाएंगे इनको वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। चलिए देखिए पहले सेंटेंस देख रहे हैं तो बातों ही बातों में, जब भी आपको बातों ही बातों में यूज़ करना हो तो आपको एक फ्रेज यूज़ करना है in a matter of words, right, in a matter of words. तो in a matter of words use करेंगे एंड आफ्टर दैट जिस टेंस में सेंटेंस है उसमें ही बनाएंगे एंड ये पास्ट इंडेफिनिट में है, आई टोल्ड हिम और हर एवरीथिंग, राइट। तो सेंटेंस हो गया in a matter of words. जैसे कि मैंने आपको बताया दिया कि जब भी आपको यूज करना हो बातों ही बातों में, तो उसके लिए हम यूज करेंगे in a matter of words. तो क्या किया, आई टोल्ड, क्योंकि बताने को हम बोलते हैं टेल और टेल की सेकेंड फॉर्म होती है टोल्ड। आई टोल्ड हिम और हर, अब पता नहीं किसे बताया है, तो या तो किसी बॉय को बताया है या फिर किसी गर्ल को बताया, एवरीथिंग। होप समझ में आ गया होगा ये आपको। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट सेंटेंस है बात का बतंगड़ मत बनाओ। तो देखिए बात का बतंगड़ बनाने के लिए हम यूज करेंगे fuss, don't make a fuss about the matter, right. तो यहाँ पे सेंटेंस हो गया don't make a fuss about the matter, बात का बतंगड़ मत बनाओ। तो यहाँ पे बत-, बात के लिए यूज हुआ है मैटर और बतंगड़ बनाने के लिए यूज होता है fuss, make a fuss. Hope समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए, बात की गंभीरता को समझो। अब यहाँ पे बात की गंभीरता को समझो तो ये हो जाएगा अंडरस्टैंड, क्योंकि ये इंपेरेटिव सेंटेंस है और इंपेरेटिव Sentences में वर्ब को स्टार्टिंग में यूज करते हैं। तो understand the gravity of the situation या फिर understand the seriousness of the matter या फिर सिचुएशन।
राइट। तो ये हो जाएगा अंडरस्टैंड द ग्रेविटी। ग्रेविटी को भी हम गंभीरता कहते हैं, सीरियसनेस आप लिख लीजिए तो उसको भी हम गंभीरता ही कहते हैं। ऑफ द मैटर, मैटर ये नहीं कि बात के लिए यूज़ कर सकते हैं या फिर जो भी सिचुएशन है हमारे सामने उसको भी हम बात ही कह सकते हैं, तो सिचुएशन भी यूज़ कर सकते हैं। Understand the gravity of the situation, understand the gravity of the matter, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, वह बात पर, हर बात पर, वह बात बात पर, बात बात ले लीजिए, वह बात बात पर गुस्सा हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे बात यही है कि वह बात बात पर गुस्सा हो जाती है। अब प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है तो गुस्सा करने के लिए क्या यूज करते हैं, गेट एंग्री यूज करते हैं। तो ये हो जाएगा she gets angry, right, she gets angry every now and then, right. तो ये सेंटेंस हो गया she gets angry every now and then. अब देखिए यहाँ पे बात बात के लिए यूज हुआ है नाउ एंड देन। होप समझ में आ गया होगा आपको। तो इन Sentences से भी आप ये आइडिया लगा सकते हो कि बात करने के लिए हम क्या-क्या वर्ड यूज कर सकते हैं, राइट। कुछ और Sentences बचे हैं, चलो वो भी देख लेते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, नेक्स्ट सेंटेंस है मुझे बेकार की बातें पसंद नहीं है। तो देखिए जहाँ पे बेकार की बातों की बात आती है तो वहाँ पे हम यूज करते हैं लूज टॉक्स। तो ये हो जाएगा I don't like loose talks, right. तो यहाँ पे हम यूज करेंगे I don't like loose talks, मुझे बेकार की बातें पसंद नहीं है। नेक्स्ट है छोटी छोटी बातों पर गुस्सा मत किया करो, इंपेरेटिव सेंटेंस है, ठीक है। एंड छोटी छोटी बात पर, ठीक है, छोटी छोटी बात पर गुस्सा मत किया करो। तो इसका छोटी छोटी बात के लिए हम यूज करते हैं स्मॉल ट्रफल्स। तो ये हो जाएगा don't get angry over small trifles, right. तो सेंटेंस हो गया डोंट गेट एंग्री, गुस्सा मत हुआ करो, ओवर स्मॉल ट्रफल्स, छोटी छोटी सी बातों पर। तो देखिए यहाँ पे बातों के लिए यूज हुआ है ट्रफल्स। नेक्स्ट देखिए, <laughs> नेक्स्ट सेंटेंस मुझे बेकार की बातें पसंद नहीं, रिपीट हो गया, तो इसका ट्रांसलेशन ये रहा, ठीक है, I don't like loose talks. Next देखिए, तुम बेकार की बातें करते हो। अब देखिए वहां पे था कि बेकार की बातें पसंद नहीं है, तो वहां पे हमारे पास वर्ब थी लाइक, लेकिन यहाँ पे बेकार की बातें करते हो तो यहाँ पे बात करने की बात है। तो जब भी ऐसा सेंटेंस आप बोलोगे तो आप बोलोगे यू आर लूज टंग्ड, ठीक है। तो सेंटेंस है यू आर लूज टंग, तुम बेकार की बातें करते हो। अब यहाँ पे तो बेकार की बातें पसंद है, नहीं है, तो लूज टॉक्स होते हैं बेकार की बातें, लेकिन अगर यही आ जाए कि बेकार की बात करना तो लूज टंग्ड हो जाएगा, राइट। तो आई, आई थिंक सारे के सारे जितने भी Sentences मैंने आपको कराए हैं बात करने से रिलेटेड, आई थिंक सारे समझ में आ गए होंगे आपको। एंड आप देख भी सकते हो कि हम सुबह से लेकर शाम तक बहुत बार ऐसे Sentences यूज़ करते हैं अपने डेली कन्वर्सेशन में। तो होप सारी वीडियो आपको समझ में आ गई होगी एंड ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल भी होगी आपकी कन्वर्सेशन के लिए। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, stay healthy and keep learning.